नमस्कार भब्रिया आपका स्वागते बिहारी न्यूज में चले जानते बिहार की अब तक ही बड़ी खबरों को JEE Advance के नतीजे 5 अक्टूबर को होंगे जारी IIT में दाखला के लिए JEE Advance परिक्षा के नतीजे 5 अक्टूबर को जारी कर दिये जाएंगे नतीजे IIT दिली JEE Advance के आधिकारिक वेबसाइट पर जारी होंगे इसके पहले रविवार को पटना सहीत राजी के कुल 72 परिक्षा केंद्रों पर JEE Advance परिक्षा का आयोजन करवाए गया इसमें लगभग 30,000 छात्रों ने भाग लिया था सुबह से ही परिक्षा केंद्रों पर छात्रों की भीर जमा होने लगी थी दो पालियों में आयोजीत परिक्षा के बाद छात्रों ने बादचीत में बताया कि मिले जुले प्रशन पत्र देखने को मिले परिक्षा समाने रूप से हो गई है चात्रों ने रसायन शास्त्र के प्रश्णों को सरलता से हल कर लिया इसके साथ ही चात्र गणित वो कुछ फिजिक्स में उलचते भी नजर आए अपियरिंग चात्रों को परिशानी ज्यात देखने को मिली कम मतदान वाले बूत पर अधिकारियों की टीम करेगी रिसर्च कम मतदान वाले बूत को लेकर जल्दी रिसर्च किया जाएगा मिली जानकारी के नुसार मतदान का प्रतिशत क्यों कम रहता है और मददाताओं में ज़ाग रुकता क्यों नहीं हो रही इस दशा में काम किया जाएगा प्रदेश के सब्सक्राइब सभी जिलों में कम प्रतिशत वाले मददान के इंडरो पर एक विशेश टीम को लगाय जाएगा भागलपुर में पैसेंजर ट्रेन शुरू होते ही दिखने लगी लोगों की भीर भागलपुर जिले में मालदा रेलवे मंदल के साहिब गंज क्यूल रेल खंड पर मेमो पैसेंजर ट्रेन को भी कोबड़ 19 स्पेशल बनाकर चलाय जा रहा है इस ट्रेन में सफर करने वाले य भक साथ हजार यात्रियों ने ट्रेन में सफर किया लेकिन नियामो का पालन नहीं किया गया स्टेशन पर यात्री बगयर मास्क के घूमते नजर आई इसके साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग की जम कर धजुया उड़ाई गई हाला कि यात्रियों को प्लाटफॉर में पूजा को लेकर बड़ा फैसला लिया है जिसके तहित पटना प्रसाशन ने यह फैसला लिया है कि इस बार मादुर्गा घर तो आएंगी लेकिन पंडालों में नहीं दिखाई देंगी COVID-19 के संक्रमन को देखते वे प्रसाशन ने पूजा पंडाल और मेले के आयोजन पर रोक लगा दिया है इस बार लोग घरों में ही मा भगवती की पूजा करेंगे हर साल की तरह इस साल ना तो पंडाल को सजाय जाएगा ना ही प्रतिमा स्थापित की जाएगी पटना प्रसाशन ने जानकारी दी है कि केंद्र सरकाल के दिश्रा निर्देश के मताबिक किसी भी आयोजन में 100 से अधिक लोग इखटा नहीं हो सकते 30,000 ज़वानों की मौजूद्यों के लगभग 30,000 जवानों को तैनात करने का निर्देश दे दिया है कि बिहार में चुनाफ संपन्न करवाने के लिए केंद्रिय सशस्त्र पुलिस बल और रेल्वे सुरक्षा बल की 300 कमपनियों को तैनाद किया जाएगा ताकि चुनाफ शांतिपूर्ण धंग से करवाया जा सकी इस आदेश के मुतावी कधिक्तम 80 कमपनिया केंद्रिय रिजर्फ पुलिस बल में होंगी इसके बाद साशस्त्र सीबा बल में 70 कमपनिया सीमा सुरक्षा बल में और 55 केंद्रिय ओद्योगे की सुरक्षा बल में 50 भारत साथी साथ तिबत सीमा पुलिस बल से 30 और फिर आरपी अभिने की दुनिया में काम करते नजर आ रहा है। प्रदूशन कम होने की कारण विदेशी पक्षी नहीं लोटे अपने वतन पिष्टे कई सालों से शहरवासियों के साथ साथ पशु पक्षियों को भी स्वाच वाँ नहीं मिल रही थी लोकडाउन में तीन महीने तक वानों की आवाज़ाही कम होने कलकार खानों और मानवीय गतिविधियों के थमने का अनुकूल असर पर्यावरन पर पड़ा है इसी साल मार्च अप्रेल में लोटने वाले प्रवासी पक्षी यहीं रुके हैं गंगानदी के किनारे इस मौसम में स्थानिय पक् इवा मन्ध यूरोप से आते हैं नवंबर में जब इन इलाकों की नदिया जीलो का पानी जम जाता है तो भारत का रुख करती हैं बागलपूर में यह पक्षी गंगानदी के किनारे डेरा डालते हैं और यह पक्षी मौसमी अनुकूल नहीं रहने के कारण अपने देश में प्रजुनन नहीं करते हैं इसके साथ ही औस्ट्रेलिया इपक्षी मैपाई रॉबिन इस बार यहीं रुग गया है आगामे विधानसभा चुनाव में हेलिकॉप्टर की बुकिंग को लेकर सुस्त पड़े राजुनेतिक दल पिछले विधानसभा चुनाव में हेलिकॉप् हेलिकॉप्टर के लिए संपर्क करने लगते थे और बुकिंग की जड़ी लग जाती थे लेकिन इस बार बुकिंग तो दूर अब तक एक क्वेरी भी नहीं आई है लगभग एक महीने से पटना एरपोट पर साथ ही एरवेस के सहयोग से हेलिकॉप्टर खड़ी कर रखने वाले ऑपरेटर अंशु अमर ने बताया है कि अब तक एक भी बुकिंग नहीं मिली है पिश्व चुनाव में 12 एवियेशन कंपरियों के हेलिकॉप्टर ने चुनाव प्रचार में भाग लिया था लेकिन इस बार चुनाव ऑपरेटर को 10% कारोबार होने की भी उमीद नही राज़त में शामिल हुई लवली आनंद तेजस्वियादव ने दिलाई सदसिता राज़त में लवली आनंद शामिल हो गई है लवली आनंद ने राज़त का हाथ थामते ही कहा कि वर्तमान सरकार लोगों के साथ हन्याय कर रही है आनंद मोहन समीत सभी बड़े नेताओं को सलाखों के पीछे भेजने का काम किया है इस सरकार ने यह सरकार धोके बाजी है लेकिन जनता अब इस सरकार का हिसाब लेगी और इसको सबक सिखाएगी हमारे साथ सभी वर्ग के लोग है आनंद बोहन के बेटे चेतन आनंद ने कहा कि हमारे साथ धोका हुआ है मैं आराना प् विहाविधासवा चुनाव को लेकर सभी राजुनेतिक दलों के लिए जारी हुई गाइडलाइन। विहाविधासवा चुनाव प्रचार कारिक्रम में राजुनेतिक दलों के लिए जारी हुई गाइडलाइन। विहाविधासवा चुनाव चुनाव प्रचार के लिए जारी हुई गाइडलाइन। विहाविधासवा चुनाव प्रचार के लिए जारी हुई गाइडलाइन। सुशान सिंग राजबूत मामले को लेकर CBI जो आज का सपोर्ट किया था इस मामले को लेकर उन्होंने रिया चोकरवर्ती की आउकात की बात भी कह डाली थी। लेकिन अपने पद को छोड़ कर जॉइन करने के बाद उन पर कई सवाल भी खड़े किया जार है। इसक्राम में अभिरेतरी स्वाराभास करने भी उनके मौका परस्ती पर सवाल उठाते वे उक्तुबाते कही है। IPL के 13 वे संसकरन में आज आमने सामने होंगे RCB और Mumbai Indians, IPL के 5 वे संसकरन में आज Mumbai Indians और Royal Challengers Bangalore और आमने सामने होने वाले हैं। टूर्णामिन में जीत के साथ शुरुवात करने वाली RCB इस मैच में तेज गेंधवाजों की कमियों को दूर करना चाहेगी King's 11 पंजाब की खिलाफ उनकी बल्ले बाजी ताश के पत्तों की तरह भिखर गई थी। तो पहले मैच में सन्राइजर हाइदराबाद के खिलाफ प्रभावी जीत मेरी थी Mumbai Indians ने भी अब तक दो मैच खेले हैं। कावितों की संख्या बढ़कर 60,74,702 पर पहुंच गई है। पहुच गई है वही जान गवानेवालों की दर में गिरावर देखी गई है जिसके बाद यह दर 1.57 प्रतिशत पर पहुच गई है। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। अब के नुसार मुंबाइ इंडियन्स और रॉयल च्यालिंजर्स बेंगलोरों में से किसका पढ़ रहा ज्यादा भारी लग रहा है। अपने जवाब हमें कमेंट करके जुरूर बताए इसके साथ ही आज करे बस अतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अवड़ेटी रहने के लिए हमारी यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बलाएक और नबाना ना भूले धन्यवाद।